फ्रेंड्स, एक और डिवाइन डे। Now portal है नाइन नाइन का, ओके, मतलब नौ तारीख एंड यस सितंबर का मंथ है तो काउंट नाइन पे आता है। नाइन नाइन का portal बन रहा है, आप ट्रिपल नाइन भी कंसिडर कर सकते हैं क्योंकि हम गोल्डन मिनट को भी लेके चलते हैं साथ में, ठीक है। तो नौ बज के नौ मिनट का गोल्डन मिनट तो होगा ही होगा उस दिन, फिर चाहे वो आप सुबह का कंसिडर करें या रात में कंसिडर करें, उस टाइम पे आप अपनी विशेस बोल सकते हैं। अब बात यहाँ पे ये आती है कि ये जो नाइन नाइन का portal बन रहा है, इसमें यहाँ पे क्या शक्तियाँ हैं, राइट। बहुत बार हमने सुना है नेगेटिविटी एलिमिनेट करो, ख़त्म करो चीज़ों को, रिलीज़ करने का टाइम है, बट रिलीज़ और ख़त्म समझ आती है चीज़। बेसिकली यहाँ पे ऐसा कुछ भी नहीं है, सिंपल है। नाइन नाइन का मतलब, ट्रिपल नाइन का मतलब किसी चीज़ को एंड करना, ख़त्म करना, ये समझ नहीं आता हम लोगों को। क्यों? क्योंकि कैसे ख़त्म कर देना, कोई विश है अभी उसको कैसे ख़त्म कर दे इंस्टेंटली, नहीं हो सकता। वो तो है, उसे पाना है, राइट। और कोई चीज़ एंड हो रही है, हम कहाँ से स्ट्रेंथ लेके आए। ट्रिपल नाइन का मतलब है DETACHMENT, ओके। यही DETACHMENT है जिसे आप या तो ख़त्म बोलो या फिर ये बोलो कि एंड हो रहा है, कुछ भी नहीं। आप बेसिकली अपने आप को अपने विशेज़, अपने रिक्वायरमेंट से DETACH कर रहे हो। और हम सब जानते हैं कि Manifestation में लास्ट स्टेप DETACHMENT है। DETACHMENT के तुरंत बाद ही आप मैनिफेस्ट कर लेते हो, ओके। क्यों? क्योंकि DETACHMENT आपको आगे की तरफ लेके जाता है। इट्स नॉट कि आप स्टॉप हो गए, रुक गए यहीं पे, नहीं, ये आपको आगे की तरफ ले जाता है। DETACHMENT के लिए भी स्ट्रेंथ की ज़रूरत है। क्यों? क्योंकि जब DETACH होते हैं, अटैचमेंट हमें बहुत पसंद है, बहुत अच्छा, बड़ा कंफर्ट देता है किसी चीज़ से अटैच हो जाना, लोगों से अटैच हो जाना, ओके। लेकिन अगर उन्हीं लोगों से हम DETACH हो जाएं, उनसे बात ना करें, मन लगेगा? बिल्कुल नहीं लगेगा। मोह माया के बंधन में है वैसे भी, ठीक है। तो ये तो पूरा मोह माया का बंधन चल रहा है, अभी इसमें कहाँ से DETACHMENT लेके आए? थोड़ी देर के लिए DETACH हो भी जाओगे, फिर अगेन मन वहीं भटकेगा, ओके। DETACHMENT को प्रैक्टिस करनी पड़ती है, एक दिन का काम नहीं है कि आज बस DETACH हो गए, कल फिर वापस उसी के बारे में सोच रहे हैं। मेडिटेशन से, ध्यान से आप DETACH हो सकते हैं। अगर आप ईश्वर की तरफ ध्यान दें तो आपको पता चलेगा कि हर कोई DETACHMENT में हर पल है, राइट। सबसे पहले शिव जी को लेते हैं। शिव जी को अगर आप देखो, हमेशा ध्यान की मुद्रा में बैठे रहते हैं, पहाड़ों पे हैं, किसी और चीज़ की ज़रूरत नहीं है, राइट। डिटैच्ड है हर चीज़ से, सिर्फ अपने मेडिटेशन में है वो, हर पल ध्यान में है वो। वो शक्ति जो एक जगह एकत्रित है वो ध्यान की ही तो देन है।
राइट। आप उसके बाद आ जाओ हमारे श्री कृष्ण पे, DETACHMENT में है। विष्णु भगवान हमेशा डिटैच्ड रहते हैं। अभी तो वैसे भी योग निद्रा में है, तो ये जो योग निद्रा है क्या है, बेसिकली DETACHMENT ही तो है। आप कंप्लीट DETACH हो जाते हो, ठीक है। अगर आप देखोगे बहुत सारे लोगों को, अगर उनकी आप बायोग्राफी पढ़ोगे तो भी आप ये चीज़ जानोगे कि कुछ कुछ टाइम के लिए वो बिल्कुल DETACH हो जाते हैं हर किसी से, एक ब्रेक लेकर के एकदम सेपरेट, पूरे टाइम सेपरेट, एकदम पीस में अकेले रहते हैं किसी आइलैंड पे कहीं पे भी, राइट। इसके बाद जब वो वापस आते हैं तो फिर सौ कदम आगे की जंप लगाते हैं, समझ लो। यही DETACHMENT का टाइम आप लोगों को इस नौ तारीख को मिला हुआ है। अभी करना कैसा है, DETACH होएं कैसे अपने विशेष से, ध्यान रखिए। हाँ, DETACHMENT का एक और प्रतीक भगवान बुद्ध को नहीं भूल सकते हैं हम, ओके, गौतम बुद्ध को नहीं भूल सकते। जब वो पूरे सांसारिक मोह माया के बंधन से छुटकारा पा लिया, उन्होंने DETACH हो गए, कंप्लीट DETACHMENT, तब जाकर के ज्ञान की प्राप्ति हुई, तब जाके वो डिवाइन लाइट उनमें आ गई जिसकी खोज में वो निकले हुए थे, राइट। सो DETACHMENT ही वो लास्ट स्टेप है आप लोगों की, लास्ट बोलो, Final Step बोलो, कि इसके बाद आपकी लाइफ में जो भी आप चाहते हो वो आसानी से आप मैनिफेस्ट कर सकते हो, क्योंकि आप भागना छोड़ देते हो, ठीक है। अभी क्या होता है, सपोज हमारी विश है, विश मैनिफेस्ट करनी है, उसके लिए हम टेक्निक्स कर रहे हैं, सब कुछ कर रहे हैं, ठीक है, बट अगर हम DETACH नहीं हो रहे हैं, अभी क्या है, विश का एक समझ लो पूरा एक बोझ अपने सर पे रखा हुआ है हमने कि ये चीज़ें हमें चाहिए, जॉब चाहिए, हेल्थ चाहिए, रिलेशनशिप चाहिए और भी सारी चीज़ें। उस बोझ को सर पे लेके उसके बारे में रात दिन सोच रहे हैं और उसको लेके चल रहे हैं, तो क्या हम कंफर्टेबली चल पाएंगे? नहीं ना, उस बोझ की वजह से तो चलना भी आसान नहीं हो पाएगा। लेकिन जैसे ही उस बोझ को उठा के साइड पटका आपने रखा कि बस ठीक है, अब कर लिया जो कर लिया, राइट, अभी फ्री करता हूँ मैं, अभी मैं अपनी एनर्जीज वापस अपने पास ले रहा हूँ या ले रही हूँ। इसके बाद आप क्या होते हो, बिल्कुल हल्के हो जाते हो। अभी तो आप फ्लाई कर सकते हो, राइट, अभी आप अपनी इमेजिनेशंस में फ्लाई करके एकदम अपनी विश पे पहुंच सकते हो। क्वांटम जंपिंग बहुत इंपॉर्टेंट टेक्निक है, ओके। नाइन नाइन वाले दिन, ट्रिपल नाइन वाले दिन आप क्वांटम जंपिंग मेडिटेशन कर सकते हैं अपनी अपनी विशेष को मैनिफेस्ट करने के लिए, ठीक है, जिसमें हम सारी नेगेटिविटी को छोड़ के सीधा अपने मंजिल पे फोकस करते हैं। जंप ऐसा जिसमें कोई डाउट नहीं, कोई डेस्परेशन नहीं, सीधे अपने मंजिल, अपनी विश को मैनिफेस्टेड देखते हैं, ओके। ये सारी चीज़ें इसलिए बता रही हूँ क्योंकि ट्रिपल नाइन या नाइन नाइन का जो PORTAL है, इस दिन की वैल्यू आप समझ जाइए कि इसका मतलब सिर्फ DETACHMENT है, ओके। नंबर्स में भी जब triple one, triple two, triple three, ये ट्रिपलिंग्स या डबलिंग्स या जो भी सिंगल नंबर भी अगर आप देखो, लास्ट नंबर नाइन होता है, तो ये लास्ट स्टेप है। प्लीज़ आप नाइन नाइन वाले डे को ऐसा बना दो कि इस दिन आप लोग बिल्कुल कंप्लीट अपनी एनर्जीज को वापस लो हर जगह से।
एनर्जीज वापस लेने से क्या मतलब है मेरा? होता क्या है जनरली, हमने किसी को सुना अपने अपने फैमिली मेम्बर्स में, फ्रेंड्स में, स्पेसिफिक पर्सन के साथ भी, ठीक है। सपोज उनकी कोई प्रॉब्लम है, किसी की एंगेजमेंट हो गई, कोई हेल्थ इश्यूज में है, कुछ भी, उसके बारे में हम सोच रहे हैं। अभी क्या हो रहा है, हम अपनी एनर्जी भी उसी को ट्रांसफ़र कर रहे हैं। ओके, कई लोग तो सीरियसली एनर्जी गिवर्स बन जाते हैं रिलेशनशिप में। उनके पर्सन आए, उन्होंने कहीं हार्ट ब्रेक हुआ, कुछ फेलियर था उनकी लाइफ में, आपके पास आए, आपके साथ थोड़ा टाइम स्पेंड किया, जब कम्प्लीटली हील हो गए तो फिर आपको छोड़ के चले गए। आप चार्जर का काम कर गए उनके लिए, आपने चार्ज कर दिया उनको, जैसे मोबाइल हम चार्ज करते हैं, और उसके बाद जब मोबाइल कंप्लीट चार्ज हो गया तो फिर वो निकल गया अपना अपने काम पे, राइट। फिर से उसकी एनर्जी ड्रेन आउट होगी, फिर आएगा। तो ये जो एनर्जी जहाँ जहाँ डिस्ट्रीब्यूट कर देते हैं ना हम, ये सिर्फ स्पेसिफिक पर्सन के साथ नहीं है, हर एक इंसान, चाहे वो आपके भाई बहन हो, दोस्त हो, पेरेंट्स हो, कोई भी हो, हर एक की परेशानी सुने, अभी उसी का टेंशन लेके दिमाग में बैठे हुए हैं। तो आपने अपनी एनर्जी थोड़ी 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 करके हर किसी को डिस्ट्रीब्यूट कर दी है। ये दिन नाइन नाइन, नाइन सितंबर आप लोगों के लिए सबसे इम्पॉर्टेंट है, इसलिए कि जहाँ जहाँ अपनी एनर्जी आपने शिफ्ट की हुई है, वापस लो अपनी एनर्जी, राइट। वापस अपनी एनर्जी अपने पास इकट्ठा करो। आप DETACH हो उन सब लोगों से, कितना भी करीबी कोई क्यों ना हो, कितनी परेशानी में क्यों ना हो, नाइन सितंबर को आपको कंप्लीट DETACH करना है अपने आप को। ओके, अगर कोई परेशान है, अपनी परेशानी बता रहा है, ठीक है, आपने सुनना है, सुनने के बाद आप उसे कोई सोल्यूशन देंगे, लेकिन उसके पेन को फील करना मत शुरू कर दो, राइट, कि आपका दर्द, आप रो रहे हो, मैं भी आपके साथ रोने लगूं, बिल्कुल नहीं, ठीक है। सो इसीलिए अपनी सारी एनर्जीज को आप अपने पास लेके आएंगे। एक छोटी सी प्रेयर अभी इस वीडियो में मैं आप लोगों को दूंगी, इंस्टेंट अभी आंखें बंद करके बस आप ये रिपीट करोगे मेरे बाद, ओके। फील करना कि आप अपनी सारी ऊर्जा अपने पास वापस लेके आ रहे हो। प्रैक्टिसेस क्या क्या कर सकते हो आप नाइन नाइन portal के दिन? सबसे पहले तो स्मजिंग करेंगे आप सुबह सुबह उठ के। स्मजिंग क्या होता है, आपकी पूरे ऑरा को क्लेंस करेगा, राइट, सारी नेगेटिव एनर्जी को एलिमिनेट करेगा, आपकी एनर्जी वापस रीगेन होगी, ठीक है। दिमाग इतना स्ट्रांग होगा कि हाँ अभी मैं अपने बाकी सारे टेंशन्स को बिल्कुल रिलीज कर रहा हूँ, DETACH हो रहा हूँ या हो रही हूँ, right. So complete detachment morning से ही आपका स्टार्ट हो जाएगा। समझ लो कि, सोच लो कि एक मोक्ष का दिन है आप लोगों के लिए, ओके। मोक्ष मरने के बाद ही नहीं मिलता, जीते जी भी है कि जहाँ पे हम फालतू की टेंशन्स और फालतू की परेशानियाँ और जो फालतू की बेवजह की you know कुछ ना कुछ उधेड़बुन अपने दिमाग में चलाए जा रहे हैं, चलाए जा रहे हैं, उनको स्टॉप करें अब, बस हो गया, रिलैक्स करो। नाइन सितंबर को और कुछ भी नहीं, पूरे दिन रिलैक्स मोड में रहो। टाइम बहुत अच्छा चल रहा है वैसे भी, गणेश जी का टाइम है, Self love में रहो, मेडिटेट करो, रेजुवेनेट करो अपने आप को, सिर्फ अपने लिए कुछ चीज़ें करो, ओके, स्मज करो। स्मज कैसे करते हैं हम, मैंने एक वीडियो में बहुत अच्छे से क्लियरली एक्सप्लेन किया था। अभी सिंपल बताती हूँ। सेज आपको मिल जाएगा, पालो सैंटो मिल सकता है, कुछ भी नहीं हो तो घर में अगरबत्ती धूप बत्ती तो हर एक के होती है, उसी को जला लो, उसमें भी कुछ हर्ब्स ही होते हैं और कुछ नहीं। उसको जला करके उसको अपने पैर से लेके सिर तक आप घुमाएं, seven times, nine times, nine times ही घुमाएं। नाइन नाइन का portal है, नाइन टाइम्स राउंड राउंड घुमाएं, एंटी क्लॉकवाइज घुमाएं आराम से, और बिल्कुल अपने ऑरा को क्लेंस करें, ठीक है। ये आप मॉर्निंग में कर सकते हैं। इसके बाद की एक्टिविटी क्या होगी आपके लिए, एक तो ये हो गया। दूसरा, एक ग्लास पानी लें, पानी लेकर के अभी जो प्रेयर हम करेंगे उसको करने कर लें आप आराम से। उसको करने के बाद इस पानी को भी अपने सिर के ऊपर से, बस सिर के ऊपर बहुत है, सिर के ऊपर से आप इसको घुमा लें नाइन टाइम्स। इस पानी को ले जा करके डिस्पोज करो आप। जितना हो सके एकदम लाइट फील करो। नाइन्थ को आपको इतना लाइट हो जाना है कि टेंथ मतलब एक तारीख आ जाती है, टेंथ ज़ीरो हटा दो आप, एक नंबर आ जाता है, राइट। तो वो फिर अगले दिन से एकदम से नई शुरुआत, नई बिगनिंग। जैसे ही आप DETACH- DETACHMENT का पूरा प्रोसेस फॉलो कर लेते हो, कंप्लीट अपने माइंड हार्ट सोल से डिटैच हो जाते हो चीज़ों को लेकर के, आप समझ लो कि आप आराम से मैनिफेस्ट कर लेते हो। जो लोग Manifestation टेक्निक्स कर रहे हैं, क्या वो कैसे डिटैच होंगे? हर दिन DETACHMENT होता है। इट्स नॉट कि फोर्टी डेज़ का प्रोसेस या फिर ट्वेंटी वन डेज़ का प्रोसेस करने के बाद DETACHMENT है, नहीं, पहले दिन से ही DETACHMENT स्टार्ट हो जाना चाहिए। किसी दिन अगर आपने कोई एक लाइन लिख भी दी ना, एक अफर्मेशन बोल भी दिया सपोज गोल्डन मिनट में, उसके बाद DETACHMENT स्टार्ट हो जाता है। पूरे दिन मुझे उसके बारे में नहीं सोचना। ओके, मैंने मॉर्निंग में अपनी एक्टिविटी की, रिलीज कर दिया यूनिवर्स में, नाउ आई एम डिटैच्ड। क्यों? क्योंकि मुझे यूनिवर्सल एनर्जीज पे पूरा फेथ है कि अब मैंने भेज दिया, जिसके हाथों में भेजा है वहाँ ट्रिमेंडस पावर्स हैं, मैनिफेस्ट कैसे नहीं होगा। इस विश्वास के साथ आप नाइन नाइन के portal को यूज़ करेंगे। ओके, लेटर्स डेफिनेटली लिख सकते हो यूनिवर्स को DETACHMENT का। DETACHMENT लेटर में हम क्या करते हैं, सिंपल यूनिवर्स को ये बताओ आप बिल्कुल फ्री हो, आप अपनी एनर्जीज को हर जगह से वापस ला चुके हो, ओके, बहुत स्ट्रांग हो, बहुत स्ट्रेंथ है आपके अंदर, राइट। ये सारी चीज़ें आप यूनिवर्स को लिखो। एंड DETACHMENT के बाद क्या होता है, आप रिसीविंग मोड में आ जाते हैं, रिसीव करने के लिए रेडी हैं, राइट। आइए DETACHMENT की प्रेयर कर लेते हैं यहाँ पे। सो DETACHMENT की प्रेयर के लिए अपनी आंखें बंद करें और बस मेरे बाद हर लाइन को रिपीट करें। पहले इंग्लिश में हम करेंगे, इसके बाद हिंदी में करेंगे, ठीक है। सो इंग्लिश में करते हैं, कुछ लाइंस रिपीट करते हैं।
बिल्कुल बाहें अपनी खोल दीजिए, ओके, आर्म्स एकदम ओपन करके आराम से यूनिवर्स में एज if आप बोल रहे हो ये सारी चीज़ें। सो, ऐसे बोलो जैसे यूनिवर्स आपको सुन रहा है, राइट? सबसे पहला, I am releasing the need to prove myself to other people and returning that energy back to myself. So I am releasing the need to prove myself to other people and returning that energy back to myself. By doing this, I naturally attract opportunities that are in alignment with my desires. By doing this, I am naturally attracting opportunities that are in alignment with my desires. I don't doubt what I am capable of. I don't doubt what I am capable of. I don't hold space for things and people that don't serve my greater good. I don't hold space for things and people that don't serve my greater good. I am becoming the best version of myself every day. I am becoming the best version of my life every day. अब हम हिंदी में करेंगे। मैं दूसरे लोगों के सामने खुद को सिद्ध करने की आवश्यकता को मुक्त कर रहा हूँ और अपनी ऊर्जा जो मैंने दूसरों को दी है वो वापस अपने पास ले रहा हूँ। ऐसा करने से मैं स्वाभाविक रूप से उन अवसरों को आकर्षित करता हूँ जो मेरी इच्छाओं के अनुरूप होती है। मुझे खुद पर पूरा भरोसा है।
मैं उन चीज़ों और लोगों के लिए अपने जीवन में कोई जगह नहीं छोड़ता जो मेरे लिए अच्छे नहीं हैं। मैं खुद के लिए बहुत सक्षम हूँ और काबिल हूँ। Thank you universe. सो अपनी एनर्जी वापस लीजिए हर जगह से, ओके। और एक काम और कर सकते हैं आप, बेलीफ टेक्निक कर सकते हैं, क्योंकि आप पूरे दिन अपने आप को DETACHMENT में रख, ये अलगाव, ये DETACHMENT आपको लाइफ में काफ़ी आगे ले जाएगा। आप चाहें तो इस DETACHMENT प्रैक्टिस को रोज़ाना कर सकते हैं। जैसे कि मैंने बोला कि पहले दिन से DETACHMENT स्टार्ट हो जाती है लाइफ में। ऑल राइट, सो डिटैच्ड रखिए अपने आप को, अपने विशेष से, अपने जो भी रिक्वायरमेंट्स हैं उन सब चीज़ों से। होता क्या है, आप अपनी विशेष को सारा दिन अपने मन में ही घुमाते रहते हो, रिलीज़ कब करोगे यूनिवर्स में? DETACHMENT वही फेस है जब आप अपने हर चीज़ को रिलीज़ कर देते हैं। एक बार रिलीज़ होगा, यूनिवर्स में जाएगा तो मैनिफेस्ट कैसे नहीं होगा, डेफिनेटली होगा। Okay, so that's all. Thank you so much and God bless you all.